नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो दोस्तों कल हमें आ, आपको याद होगा कल हमने बात कही थी मार्केट में कि बॉस यहाँ से ये जो डोजी कैंडल है मार्केट में अभी, आ, यहाँ से मार्केट अगर नीचे जाता है, यहाँ से अगर नीचे हमें जाता है मार्केट में एक आ, सेलिंग देखने को मिल सकती है। आ, लेकिन आज का दिन अगर आप मार्केट में देखेंगे तो एक मैंने यहाँ पर ये एक ट्रेंड लाइन बनाई है, मार्केट नीचे गया भी और एक शार्प रिवर्सल आपको यहाँ पर देखने को मिला। ठीक है, एक ये मैंने ट्रेंड लाइन यहाँ पर बनाई है। देखिए एक तो ये नीचे इस पॉइंट को, इस पॉइंट को और इन पॉइंट्स को कनेक्ट करके और अपसाइड पर इस पॉइंट को, इस पॉइंट को और इस पॉइंट को कनेक्ट करके मैंने यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन बनाई है दो। ठीक है, अब यहाँ पर मार्केट कुछ इस तरीके का बिहेव करता हुआ दिखाई दे रहा है, मार्केट एक वेज स्ट्रक्चर में मूव करता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो एक तो यहाँ पर एक सवाल आपके मन में, सभी के मन में ज़रूर होगा कि बॉस यहाँ से जो ये बुलिश कैंडल ये जो बना है मार्केट में, एक बुलिश हैमर यहाँ पर बना हुआ है, और ये बुलिश हैमर कहाँ पर बना है ये भी अगर आप गौर करेंगे तो Nifty में अराउंड 50 डीएमए के थोड़ा नीचे ही है अभी भी, लेकिन BANKNIFTY में अगर आप देखेंगे तो ये 100 डीएमए के आसपास बन रहा है। ठीक है, 100 डीएमए जो 100 डीएमए जो है ये वाला जो है ये 100 डीएमए है, इसके आसपास ये कैंडल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, क्या एक हमें बुलिश ट्रेड यहाँ पर प्लान करना चाहिए, एग्रेसिवली बुलिश ट्रेड प्लान करना चाहिए इस तरीके के मोमेंट के लिए जो यहाँ पर एक मोमेंट आया है, ऐसा कुछ मोमेंटम हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। देखिए <clears throat> मेरे लिए जब भी मैं मार्केट में ट्रेड करता हूँ तो मैं आपको हमेशा पूछता हूँ कि हमारे लिए सबसे अच्छा ट्रेड क्या होगा जहाँ पर हमारे लिए स्टॉप लॉस डिफाइंड होगा। ठीक है, तो क्या यहाँ पर स्टॉप लॉस डिफाइंड हो रहा है? जी हाँ, यहाँ पे स्टॉप लॉस डिफाइंड हो रहा है हमारा, कि हम यहाँ पर ये सोच सकते हैं कि यार देखो मेरा मार्केट से एक व्यू है कि बॉस आ, मैं पोजिशनल बेसिस पर अगर मार्केट में पोजिशनल ट्रेड लेने की सोच रहा हूँ तो मार्केट अभी nineteen thousand, nineteen thousand seven hundred पर है। ठीक है, और निचले स्तर पर जो लेवल है मेरे लिए स्टॉप लॉस लेवल क्या हो जाएगा कि मार्केट फिर से आकर नीचे इस तरीके की कैंडल क्लोज कर दे। ठीक है, इस ट्रेंड लाइन के नीचे अगर क्लोज कर देता है तो नियर nineteen thousand, nineteen thousand six hundred के आसपास, 19,600 के आसपास मेरा स्टॉप लॉस लेवल हो जाएगा। ये मेरा स्टॉप लॉस लेवल है। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, 19,700 पर मेरी एंट्री प्लान कर लूँगा। ठीक है, अब 19,700 पर एंट्री प्लान करने के बाद मेरा स्टॉप लॉस कितने का हुआ, 100 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस मेरा हुआ। ठीक है, तो अगर मेरा जो रिस्क एपेटाइट है वो अराउंड 10,000 का है, ठीक है, तो मुझे कितनी क्वांटिटीज़ मार्केट में प्लान करनी चाहिए, 100 क्वांटिटीज़ मार्केट में मुझे प्लान करनी चाहिए अगर मैं अभी के लिए प्लान कर रहा हूँ और मेरा रिस्क एपेटाइट है दस हज़ार का, ठीक है। तो इसी तरह आप अपनी क्वांटिटी भी मार्केट में निकाल सकते हो कि यहाँ पर, यहाँ पर मैं बिल्कुल अभी नहीं कहूँगा कि एकदम एग्रेसिवली घुस जाओ कि बॉस बाय चपका दो, एक लंबा सा ट्रेंड मार्केट में देखने को मिलेगा वगैरह वगैरह। और हाँ, मंथली एक्सपायरी भी है तो हम उसका भी डिस्कशन यहाँ पर करेंगे, ठीक है, कि किस तरीके की मंथली एक्सपायरी हो सकती है, किस पर्टिकुलर पॉइंट पर आपको मार्केट में अच्छे ट्रेड मिलेंगे और कहाँ पर मार्केट एकदम साइडवेज जाता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। दोनों ही डिस्कशन हम लोग यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो <clears throat> बेसिकली यहाँ पर मैं यहाँ पर यही कहूँगा आपसे कि हमने पिछला जो वीडियो हमने बनाया था तो हमने ये कहा था कि बॉस यहाँ से अगर मैं यहाँ तक एक फिबोनाची डालता हूँ, ठीक है, तो फिबोनाची का 50% मुझे मिलता है 19,900 लेवल पर, ठीक है। ये फिबोनाची का 50% लेवल है, ठीक है, ये मुझे मिल रहा है 19,900 के लेवल पर। तो जब तक 19,900 के ऊपर मार्केट नहीं जाएगा तब तक हम मार्केट में एग्रेसिवली प्लान नहीं करेंगे। अब उसका मतलब ये भी नहीं है कि यहाँ पर ये जो हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है कि मार्केट ने एटलीस्ट एक हैमर बनाया है और ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है इसके आसपास मार्केट ने एक हैमर आपको बुलिश हैमर यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस अपॉर्चुनिटी को भी नहीं अगर छोड़ना चाहते हैं तो क्वान्टिटी छोटी, छोटे क्वांटिटी में हम ट्रेड प्लान करेंगे, ताकि अगर मान लीजिए आपका टोटल जो आ, आ, कह लीजिए पूरा रिस्क जो एपेटाइट है, मान लीजिए बी, बीस हज़ार का आपका रिस्क एपेटाइट है, ठीक है, तो यहाँ पर आप दस हज़ार का रिस्क प्लान कर लीजिए, ठीक है, या फिर यहाँ पर आप पाँच हज़ार का रिस्क प्लान कर लीजिए, ठीक है। पाँच हज़ार का रिस्क हमने प्लान किया, ठीक है, क्वांटिटी वन यहाँ पर हमने पाँच हज़ार रिस्क प्लान किया। मार्केट यहाँ से मान लीजिए सिनेरियो वन ऊपर जाता है और यहाँ से फिर नीचे आता है 19,900 इस गैप से एक रेजिस्टेंस लेता है और फिर जब यहाँ पर जा रहा है तो इस जगह पे आप अपनी क्वांटिटी नंबर टू डाल दीजिएगा, जहाँ पर आप अपना फिर से जो पाँच हज़ार या दस हज़ार का यहाँ पर रिस्क है वो बढ़ा दीजिए, ठीक है। फिर मार्केट जब अपसाइड पे ब्रेक करेगा, ठीक है, फिर अपसाइड पे मार्केट में आप प्लान कर सकते हैं, अगर आपको ऐड करना हो तो ऐड कर सकते हैं। तो इसको आप 50 मान लीजिए 50% यहाँ पर डाल दिया और 50% यहाँ पर डाल दिया, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर 30% डाल सकते हैं, फिर यहाँ पर 50% डाल सकते हैं, फिर एक और जो ब्रेकआउट होगा जो ऑल टाइम हाई के आसपास आप सोच रहे हैं कि मार्केट पहुंचेगा तो वहाँ पर और अपना 20% डिप्लॉय कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से मार्केट में आप प्लान कर सकते हैं। अब उसका फ़ायदा सिंपल सा क्या होगा कि अगर मैं अभी पूरी ट्रेड चेप देता हूँ मेरी बीस हज़ार का, तो यहाँ पर अगर मार्केट नीचे घुस जाता है तो मुझे कितने का लॉस होगा, ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस हो जाएगा और काफ़ी बड़ा डेंट आ जाएगा, ठीक है, मेरे कैपिटल पे। यहीं पर अगर मैं पाँच हज़ार का रिस्क लेता हूँ तो मेरे पास अभी भी क्या एपेटाइट है मेरे पास कि मैं यहाँ पर इंतजार भी करूँगा, मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट भी करता रहता है, टाइम बिताता रहता है, तो मुझे जल्दी भी नहीं होगी कि नहीं यार मेरा लॉस बहुत ज़्यादा हो रहा है, निकल जाना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ख्याल भी मन में नहीं आएंगे। तो पाँच हज़ार का यहाँ पर मेरा रिस्क जाएगा और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरे पास ऑलवेज एक अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर मैं फर्दर अपसाइड मूव के लिए मार्केट में अपनी और क्वांटिटी ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर किस तरीके से हम लोग ऐड करेंगे, जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से आप लोग मार्केट में प्लान कर सकते हैं कि यहाँ पर मार्केट में पहला यहाँ पर हम ट्रेड लेंगे, ठीक है, एंट्री वन हो जाएगी हमारी यहाँ पर ये, ठीक है, नंबर एंट्री, एंट्री नंबर वन, ठीक है, यहाँ पर एंट्री नंबर टू हो जाएगी और ये जब ब्रेकआउट यहाँ पर दे रहा होगा तो एंट्री नंबर थ्री हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से हम लोग मार्केट में प्लान कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग मार्केट में अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए BANKNIFTY भी एक अच्छी पोजीशन में हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, दोनों ही एक सपोर्ट लेवल से बाउंस हुए हैं। जैसा मैंने आपको कल भी Nifty के केस में भी आपको यही चीज़ कही थी कि यहाँ पर 19,600 का जो लेवल है, यहाँ से पिछली बार मार्केट ने रिजेक्शन लिया था, ठीक है, यहाँ से पिछली बार रिजेक्शन लिया था और इसके ऊपर जब मार्केट गया था तब हमने कहा था कि बॉस यहाँ पर एक अच्छा हमें ट्रेड मिल सकता है, ठीक है। वहीं उसी के आसपास से 19,600 से ही मार्केट ने आज के टाइम पे, आज के दिन सपोर्ट लिया है। तो यहाँ से चांसेस अच्छे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। पहला एक ट्रेंड लाइन दिखाई दे रहा है, ट्रेंड लाइन से दिखाई दे रहा है, एक जो पहला रेजिस्टेंस था वो दिखाई दे रहा है, एक बुलिश हैमर दिखाई दे रहा है, तो एक अच्छा यहाँ पर कॉम्बिनेशन दिखाई दे रहा है हमें बुलिश ट्रेड के लिए, तो हम ले सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी छोटी रखिएगा क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, ट्रेंड को बॉटम में पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ से ज़्यादा चांसेस क्या होते हैं price action के इस तरीके से ब्रेक होने के, तो इस तरीके से हमारा अगर ब्रेक होता है तो हमारा ज़्यादा लॉस ना हो, तो उस हिसाब, उस हिसाब से हमें मार्केट में प्लान करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात रही पोजिशनल ट्रेड की, ठीक है। बात करते हैं अब एक्सपायरी किस तरीके की मार्केट में हो सकती है, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि सेंसेबल का आप Instagram भी फॉलो कर सकते हैं, सेंसेबल को Instagram पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर Instagram पेज पर आपको विभिन्न विभिन्न तरीके के जो टॉपिक्स हैं वो कवर होते हुए दिखाई देंगे। यहाँ पर मैं अभी स्ट्रैटेजीज भी हम लोग डालेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको स्ट्रैटेजीज की रील भी दिखाई देंगी, मार्केट साइकोलॉजी किस तरीके की होनी चाहिए वो भी यहाँ पर आपको दिखाएगी। छोटे छोटे पैकेट्स में आपको बड़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देने की हमारी कोशिश रहेगी और बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर कोट्स आपको देखने को मिलेंगे। एंटरटेनमेंट के हिसाब से आपको मीम्स भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे ये वाला जो आपने देखा ही होगा कि भाई आ, <laughs> दस लाख का तो हमारा इन्वेस्टमेंट है तो लॉस ग्यारह लाख का कैसे हो गया, me and my friend trading in futures and option, ठीक है। तो छोटे छोटे पैकेट्स में आपको बहुत अच्छा अच्छा यहाँ पर आइटम देखने को मिलेगा, अच्छे अच्छे नॉलेज नॉलेज भरा हुआ आइटम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। डेल्टा क्या होता है, कैसे आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं, ठीक है। पुट ऑप्शन का डेल्टा किस तरीके का होता है, मार्केट साइकोलॉजी किस तरीके होती है, ट्रेडिंग डिसीजंस आपको किस तरीके लेने चाहिए, लॉसेस के बाद मार्केट में आपको क्या करना चाहिए और लॉसेस के बाद क्या करना चाहिए, और जब मार्केट में आप एक बड़े लॉस से गुजर रहे हैं तो उस वक्त में मार्केट में आपको क्या करना चाहिए, आपकी साइकोलॉजी किस तरह की होनी चाहिए, किस तरीके का आपको बेट करना चाहिए। जैसे कि एक एक मैंने यहाँ पर शॉर्ट्स में कवर किया है कि जब हम मार्केट में वापस लौटते हैं तो हमेशा हमारी ये साइकोलॉजी रहती है कि boss loss recover, loss recover, loss recover करना है, लॉस रिकवर करना है, लेकिन ये बहुत ही छोटी सोच है, ठीक है।
छोटी सोच ये क्यों है? क्योंकि आप जिस चीज़ के बारे में जितना ज़्यादा सोचेंगे उतना ज़्यादा आप उस चीज़ को अट्रैक्ट करेंगे। अगर आप लॉसेस को रिकवर करने के बारे में सोचेंगे तो आप बहुत छोटा एम कर रहे हैं मार्केट में और उतना ही आपको ट्रेड दिखाई देगा, उतना ही आपको टारगेट दिखाई देंगे जहां तक आपका लॉस रिकवर होता हो, ठीक है। तो लॉसेस को भूल के प्रॉफिट के बारे में सोचिए कि बस प्रॉफिट बनाना है अपने को, प्रॉफिट बनाना है, प्रॉफिट बनाना है। तो आप अपने नेचुरल इंस्टिंक्ट में ट्रेड करेंगे, नेचुरल सिस्टम में ट्रेड करेंगे, बहुत अच्छा ट्रेड आप मार्केट में कर पाएंगे। तो इस तरीके के छोटे छोटे लर्निंग्स आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे, यहाँ पर Instagram पेज पे आपको मिलेंगे, जो आपको आपकी साइकोलॉजी को बहुत डेवलप करेंगे, आपकी ट्रेडिंग स्टाइल को मार्केट में बहुत डेवलप करेंगे। तो यहाँ पर हम price action के कॉन्सेप्ट भी डालेंगे और यहाँ पर हम ऑप्शन स्ट्रैटेजीज के बारे में भी आप कवर करना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर आपको ये डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक भी दिखाई दे रहे होंगे कि ऑप्शन, ऑप्शंस के बारे में सीखना है, एफ एन ओ डिक्शनरी है, ट्रेडिंग बाइट्स है, ट्रेडिंग टिप्स हैं, क्या क्या ट्रेडिंग टिप्स हैं हमारे, अ, मतलब साइकोलॉजिकल टिप्स क्या क्या होती हैं। तो उसके लिए आप सेंसिबल के Instagram को ज़रूर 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 फॉलो कर लीजिए और इसका Instagram का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और इस वीडियो के पिन कमेंट में भी आपको Instagram को मिलेगा। तो नीचे स्क्रॉल करिए और क्लिक करिए, बस फॉलो बटन पे दबा देना है बटन, और क्या, बस इतना ही काम है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कल की एक्सपायरी हमें मार्केट में किस तरह की देखने को मिल सकती है। देखिए कल की एक्सपायरी जो है वो मोस्टली निर्भर करती है कि आपकी ओपनिंग किस तरीके की हो रही है मार्केट में, ठीक है, मार्केट में ओपनिंग किस तरीके की हो रही है, ठीक है। अगर मार्केट ये जो आज का अगर मैं रेंज ये डिसाइड करूं, ठीक है, ये एक रेंज अगर डिसाइड कर रहे हैं और यहाँ कहीं पे अपसाइड पर इस जोन में कहीं पर मार्केट में फ्लैट ओपनिंग अगर हो रही है, फ्लैट ओपनिंग अगर मार्केट दे रहा है, तो यहाँ से अगर अपसाइड पर मार्केट क्रॉस करता है तो Nifty के लिए थोड़ा सा अपसाइड पर जाना डिफिकल्ट है। अब डिफिकल्ट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर अगर आप Open Interest देखेंगे तो nineteen thousand eight hundred, nineteen thousand eight hundred आपको स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है Open Interest पर, ठीक है। अब हम इसको चार्ट पर भी देखते हैं जाके, 19,800 वो लेवल है जहां से मार्केट में पहली बार रेजिस्टेंस लिया, दूसरी बार रेजिस्टेंस लिया, तीसरी बार रेजिस्टेंस लिया, ठीक है। तो एक अच्छा रेजिस्टेंस लेवल दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद फिर से ये जो गैप है ये भी मार्केट में एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक तो मार्केट, एक तो Nifty ने आज बहुत शट स्ट्रेट मूव किया है यहाँ पर, तो Nifty को अपने लेवल को होल्ड करने के लिए थोड़ा यहाँ पर कंसोलिडेट करना पड़ेगा। फिर अगर अपसाइड पर ब्रेक करता है या फिर इसी जगह पर मार्केट कंसोलिडेट करे फिर अपसाइड ब्रेक करे तो आपको अराउंड 840 तक के या 800 तक का पहला टारगेट रहेगा। फिर इसके ऊपर तो बड़े मूव्स Nifty में थोड़े मुश्किल दिखाई दे रहे हैं, जैसा कि आपको समझ में आ रहा है ना कि देखिए पहला तो Open Interest खड़ा हुआ है 19,800 पर, ठीक है, और उसके अलावा यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस भी दिखाई दे रहे हैं 840 पर, फिर एक गैप भी क्रिएटेड है, ठीक है। तो थोड़ा ये इंपैक्ट करेगा मार्केट के अपसाइड के मूवमेंट को। अब बात करते हैं अगर यहाँ पर आपको एक गैप डाउन ओपनिंग दिख जाती है, यहाँ कहीं पे मार्केट एक गैप डाउन, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग दे देता है, ठीक है, बीच में इस जोन के बीच में अगर मार्केट ओपन हो जाता है तो फिर मार्केट क्या करेगा, कंसोलिडेट करता रह जाएगा। जिस तरीका, इस तरीके का मार्केट था उसी तरीके का मुझे लगता है मार्केट निकल जाएगा। या फिर मार्केट क्या करेगा, धीमे धीमे नीचे आएगा और फिर यहाँ पर ये जो ब्रेक देगा, यहाँ से फिर एक बड़ा ट्रेंड आपको मार्केट में एक नीचे एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है, ठीक है। या फिर मार्केट अगर यहाँ कहीं ओपन होता है, अगर अपसाइड पर जाता है तो यहाँ कंसोलिडेट करके ऊपर निकलता है, तब एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन बीच में मार्केट में जब तक कि मार्केट ये या फिर ये लेवल क्रॉस ना करे तब तक आप डायरेक्शनल ट्रेड मार्केट में प्लान नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि मार्केट में बहुत बड़ा गैप डाउन या बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो जाता है, ठीक है। तो उस केस में मार्केट में आपको price action देखना पड़ेगा। नीचे स्तर पर तो एक्चुअली मुझे लगता है कि मार्केट फिर ब्रेक करके निकल जाएगा, ठीक है। तो मार्केट में कल के दिन जो है <clears throat> बहुत कुछ ओपनिंग पे निर्भर करता है कि किस तरीके के मार्केट में ओपनिंग आपको दिखाई दे रही है। BANKNIFTY थोड़ा सा मुझे स्टेबल दिखाए, ऐसा दिखाई दे रहा है कि BANKNIFTY कल मोमेंटम दे सकता है, क्योंकि BANKNIFTY अगर Open Interest देखेंगे तो 45,000 पर एक अच्छा आ, मतलब रेजिस्टेंस खड़ा हुआ है, जो कि अभी 500 पॉइंट के आसपास दूर है, 500-400 पॉइंट के आसपास दूर है, ठीक है। तो 45,000 के आसपास आपको ये भी दिखाई दे रहा है कि यहाँ से मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, ऑलमोस्ट कुछ 900 के आसपास यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, ठीक है। तो अगर मार्केट यहाँ पर फ्लैट अगर ओपनिंग देता है, फ्लैट ओपनिंग होती है, यहाँ पर कंसोलिडेट करता है, अपसाइड पर क्रॉस करता है, तो मुझे लगता है कि फोर्टी, फोर्टी फोर नाइन हंड्रेड तक मुझे मार्केट ये जाता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ से हंड्रेड सबसे देखिए, अभी एक आपको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, क्योंकि कल अगर एक्सपायरी में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो हम ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। ट्रेंड के अगेंस्ट अगर ट्रेड कर रहे हैं मार्केट में तो मोमेंटम एकदम शार्प नहीं मिलेंगे आपको। अब ये जो मोमेंटम आपको देखने को मिला ये तो प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मोमेंटम मिल रहा है तो आप प्रॉफिट अपने ट्रेल करते चलेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा मेरे हिसाब से। यहाँ पर भी अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है तो थोड़ा साइडवेज चला जाएगा, यहाँ पर अगर बहुत बड़ा गैप डाउन अगर ओपनिंग देता है तो फिर मार्केट नीचे ब्रेक करके इसको निकलने की कोशिश करेगा, ठीक है। इस तरीके का हमें मोमेंटम देखने को मिल सकता है। एफ आई डेटा अगर हम बात करते हैं तो आज के दिन एफ आई डेटा दोनों ही कॉल्स और पुट दोनों ही बुलिश दिखाई दे रहे हैं। कॉल्स बाय करे गए हैं, पुट सेल करे गए हैं, बुलिश दिखाई दे रहे हैं। इंडेक्स जो फ्यूचर है वो नेगेटिव दिखाई दे रहा है। तो देखिए, मैं कुल मिला के मेरे हिसाब से मार्केट ने एक इनसाइड बार के नीचे गया था, लेकिन तुरंत वहाँ से रिवर्सल मार्केट ने दे दिया। एक अपमूव मुझे भी लगता है मार्केट में एक्सपेक्टेड है, होना चाहिए, ठीक है, लेकिन इमीडिएटली कल ही मिल जाएगा या फिर मार्केट कल थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, ठीक है, कंसोलिडेट करेगा कल के दिन और उसके बाद अपसाइड मूव देगा, वो हमें नहीं पता है। कल के दिन भी ऐसा कुछ मूव हमें मार्केट में देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगर मार्केट में फ्लैट ओपनिंग होती है, हाई क्रॉस करता है, तो हमें इस तरह का मूव भी मार्केट में देखने को मिल सकता है। तो मार्केट कोशिश करेगा जो ये इनसाइड बार मार्केट ने बनाया था इसके हाई को टच करने की या इसके आसपास जाने की कोशिश ज़रूर करेगा मार्केट, ठीक है।
तो कुल मिला के कल के दिन में थोड़ा सा एक्सपायरी, कल की एक्सपायरी थोड़ी सी बुलिश होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन वही एक ही केस में यहाँ से अगर मार्केट हाई क्रॉस करता है आज का तब, ठीक है। और अगर आप पूछेंगे बॉस कि ये क्या बुलिश ट्रेंड यहाँ से शुरू हो रहा है, तो ये बहुत जल्दबाजी हो जाएगी कहना, ठीक है। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि छोटे क्वांटिटी में हम बाइंग शुरू कर सकते हैं, उतना ही लॉट लीजिए जितना आपका स्टॉप लॉस आप देने के लिए मार्केट में तैयार हो। मतलब पूरे स्टॉप लॉस मान लीजिए दस हज़ार आपका एपेटाइट है तो आप तीन हज़ार का ट्रेड लीजिए, ठीक है। उस तरीके से मार्केट में प्लान कर सकते हैं, ठीक है। जैसा मैंने आपको यहाँ पे भी कहा कि अभी छोट बाद में हम लोग price action जब मार्केट में बनेगा, डेवलप होगा, तब हम इंक्रीज करेंगे हमारी पोजीशन साइजिंग, ठीक है। तो ये तो बात रही Nifty और BankNifty की। बढ़ते हैं dollar की तरफ। तो dollar अभी भी कोई भी मेरे हिसाब से आ, कोई भी यहाँ पर आ, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है जो हमें यहाँ पर एक्साइट करे कि बॉस हाँ अब यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए। उससे बेहतर अभी BankNifty और Nifty दिखाई दे रहे हैं। अगर मार्केट अपसाइड पर मूव करता है तो एक अच्छा ट्रेड हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। Nifty बहुत अच्छा रिवर्सल Nifty ने दिया, एक अच्छा रिवर्सल Nifty ने प्लान दिया है आपको। मुझे लगता है BankNifty कल ठीक ठाक मूव कर सकता है। देखिए अब उसका पीछे का एक रीज़न ये भी है कि Nifty का अगर आप पीसीआर देखेंगे तो अराउंड वन के आसपास का चल रहा है, ठीक है। और BankNifty का अगर आप पीसीआर देखेंगे तो अराउंड पॉइंट एट के आसपास का चल रहा है, ठीक है। तो थोड़ी सी इसके मूव करने की संभावना थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। अब अब वही है कि कल का मार्केट है, ओपनिंग किस तरह की हो रही है। मैं अभी डाउ जोन्स भी देख रहा था, थोड़ा ये नेगेटिव दिखाई दे रहा था, ठीक है, नीचे जा रहा है। तो कल की जो कल की जो ओपनिंग है वो कल के मार्केट के लिए बहुत डिसाइसिव साबित होगी, किस तरीके का मार्केट कल मूव हमें दे सकता है, ठीक है दोस्तों। तो कल मंथली एक्सपायरी है, देखिए थोड़ी उठापटक भी होती रहेगी, ठीक है। तो ज़्यादा देर तक अपनी पोजीशन को कैरी मत करिएगा, ठीक है। प्रॉफिट ट्रेल करते चलिएगा अपने, क्योंकि मार्केट में पोजीशंस नहीं बनेंगी, पुरानी क्लोज होंगी, तो मार्केट थोड़ा वोलेटाइल भी हो सकता है फाइनल आवर्स में, ठीक है। तो एंड तक बैठे मत रहिएगा मार्केट में, ठीक है। और अगर मार्केट कल एक ठीक ठीक हमें क्लोजिंग देता है तो हम नेक्स्ट वीक या next next to next week के आसपास की हम लोग बुलिश पोजीशन भी मार्केट में बना सकते हैं, ठीक है। आ, तो इसी के साथ हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए। और हाँ, सेंसिबल के Instagram को फॉलो कर लीजिए, लिंक यहाँ पर आपको पिन कमेंट मिल जाएगा। और have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.